Assalamualaikum दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे Efficiency Of Butt Joint का एक numerical. पिछली वीडियो में हमने देखा था Efficiency Of Lap Joint। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और आज हम करेंगे Efficiency Of Butt Joint का numerical, और हम ये भी देखेंगे कि एफिशिएंसी किस में ज़्यादा होती है, lap joint में या फिर butt joint में। तो butt joint क्या होता है, जो हमारी प्लेट्स अगर फेस टू फेस कनेक्ट, जो हमको कनेक्ट करनी है प्लेट जो फेस टू फेस कनेक्ट है और ऊपर एक दो, ऊपर और नीचे एक दो कवर प्लेट्स लगी हों, तो वो होता हमारा butt joint. तो हमको एक क्वेश्चन करना है, butt joint हमको एफिशिएंसी निकालनी है, जिसमें ये जो प्लेट्स हमारी कनेक्टिंग प्लेट्स उनकी थिकनेस दे रखी twenty M M, twenty M M ये गिवन है। ये तो कवर प्लेट्स हो गई आपकी, इनकी थिकनेस बारह ट्वेल्व एम एम, इससे काम मतलब नहीं है आपको। और आपको बोल्ट दे रखे एम ट्वेंटी, ग्रेड दे रखी फोर पॉइंट सिक्स, और स्टील जो प्लेट की है वो four F E four hundred ten E two five zero. और आपको क्वेश्चन में बोला है कि स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट बताओ और एफिशिएंसी क्या होगी वो बताओ। ये इसका प्लान गिवन है आपको, है ना, और twelve M M thick cover plates are use. ठीक है, अब हम सोल्यूशन करते हैं इसका। सबसे पहले हम गिवन लिख देते हैं, हमको गिवन क्या क्या है, एम ट्वेंटी बोल्ट्स गिवन है हमको। बोल्ट्स जो है वो एम ट्वेंटी ग्रेड के हैं, है ना, एम ट्वेंटी के हैं। तो एम ट्वेंटी का मतलब क्या है, ये ट्वेंटी डिनोट करता है आपका डायमीटर ऑफ बोल्ट, मतलब डायमीटर ऑफ बोल्ट क्या हुआ ट्वेंटी एम एम। और मैं आपको पहले ही बता रहा, अगर बोल्ट डायमीटर ट्वेंटी है तो इसमें आप अगर टू एम एम ऐड कर दो तो आप होल का डायमीटर आ जाएगा, मतलब बोल्ट और होल का डायमीटर अलग होगा ना, होल का बड़ा होगा तभी बोल्ट हम उसमें टाइट कर पाएंगे। तो डी ओ क्या होगा ट्वेंटी टू, प्लस में टू ऐड कर देना आपको बस, और कुछ नहीं, ट्वेंटी टू एम एम हो गया। अब आप देखो F E four one ten E two five zero हमारी प्लेट की वो दे रखी है ना स्पेसिफिकेशन, तो आपको मालूम होना चाहिए जो एफ फोर हंड्रेड टेन है, एफ ई के आगे जो लिखा हुआ वो हमारा होता है एफ यू, और जो अंदर होता है ब्रैकेट के अंदर ई टू फाइव जीरो वो होता है हमारा एफ वाई। अगर आपको एफ यू और एफ वाई में कन्फ्यूजन होती है तो आप ऐसा देख सकते हो कि एफ यू हमेशा बड़ा होता है एफ वाई से, तो है ना, तो एफ यू ये हो जाएगा और एफ वाई ये हो जाएगा। बाकी बोल्ट्स की रेट क्या रहती थी फोर पॉइंट सिक्स, तो आप इसमें दो वैल्यू आपकी ज़रूरत पड़ती है, आपको पड़ती है एफ वाई बी की और एफ यू बी की। तो एफ वाई बी क्या होती है, बोल्ट्स के लिए निकालना ना, देखो एफ, एफ यू इस, इस प्लेट के लिए निकाला, एफ यू ये प्लेट के लिए एफ वाई। अब बोल्ट्स के लिए तो एफ यू एफ आई होंगे, तो एफ यू बी और एफ आई बी। तो एफ वाई कैसे निकालेंगे, एफ वाई सिंपली सिंपली मैंने बताया फोर और सिक्स है, फोर पॉइंट सिक्स है, तो फोर और सिक्स को मल्टीप्लाई करो, फोर इंटू सिक्स हुआ ट्वेंटी फोर, और उसके आगे जीरो लगा तो फोर टू फोर्टी है मेगा पास्कल। तो एफ आई बी क्या हुआ आपका टू फोर्टी मेगा पास्कल। और एफ यू बी क्या होगा, देखो एफ यू बी में कुछ भी नहीं करना है, फोर पॉइंट सिक्स है, पॉइंट सिक्स है तो दो जीरो आगे लगा दो, फोर के आगे पॉइंट सिक्स को हटाओ और दो जीरो लगा दो तो फोर डबल जीरो हो जाएगा। अगर इसकी जगह फोर पॉइंट एट होता, मान लो पॉइंट एट होता, तो आप क्या करते हैं ट्वेंटी ऐड करते हैं इसके अंदर और एक्स्ट्रा। ठीक है, तो ये तरीका हो गया, इसमें तो मल्टीप्लाई करना और इसमें सिर्फ फोर के आगे दो जीरो लगाना है अगर पॉइंट सिक्स है तो। तो थिकनेस हमारी प्लेट देखिए ट्वेंटी टू है, twenty M M, thickness of plate जो हमको कनेक्ट करनी है ट्वेंटी एम एम गिवन, हम दोनों की थिकनेस ट्वेंटी एम एम ही है। और विड्थ ऑफ प्लेट है one eighty, width of plate मतलब ये जो है टोटल ये कितनी है वन एटी की, मतलब यहाँ से लेके ये कितनी देखिए हमको वन एटी एम एम की विड्थ।
ठीक है, तो हम करते हैं बी। तो हम करते हैं सबसे पहले स्टेप फर्स्ट, मैं आपको बताया स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होता है, तीन चीज़ों का लीस्ट होता है। फर्स्ट उसमें स्टेप फर्स्ट में हम क्या निकालते हैं, स्टेप फर्स्ट में हम निकालते हैं design strength of plate due to rupture at critical section. मतलब हम निकालते हैं स्ट्रेंथ की, स्ट्रेंथ निकालते हैं प्लेट्स की। तो स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट्स का गिवन है आपको पेज नंबर थर्टी टू पे फॉर्मूला गिवन है, design strength due to rupture of critical section plates के लिए गिवन है। वैसे कि वैसे आप फॉर्मूला लिख दो, T D N is equal to point nine A N F U upon gamma M L. और ए एन क्या है यहाँ पे, A N area, net area, उसका भी अगले पेज नंबर पे गिवन है आपको। ए एन क्या होता है, B minus N D naught, और ये समेशन में ये वैल्यू है, लेकिन ये हमारे इस केस में जीरो हो जाएगी। ये जीरो क्यों हो जाएगी इस केस में, क्योंकि स्टैगर्ड नहीं है ना हमारी बोल्टिंग, हमारी बोल्टिंग सिंपल बोल्टिंग है। देखो स्टैगर्ड ये होती है, ये स्टैगर्ड जब भी आती है ना तो आप ये, ये च-, ये चीज़ फंक-, मतलब ये चीज़ काम में लेनी पड़ती है। लेकिन अब हमारे पास स्टैगर्ड तो है नहीं, है ना, क्वेश्चन में हमारा तो कोई स्टैगर्ड नहीं है ना, ये स्टैगर्ड नहीं है, तो हम क्या करेंगे, वो चीज़ जीरो हो जाएगी। तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टी डी एन बराबर point nine A N F U upon gamma M L, जहाँ एफ यू हमको मालूम है four hundred ten, gamma M L हमको मालूम है पार्शियल सेफ्टी फैक्टर, ये आपको वैल्यू नहीं मालूम तो ये पेज नंबर थर्टी पे गिवन है, बता देता हूँ मैं आपको। ये देखो पेज नंबर थर्टी पे gamma M L, gamma M W सबकी वैल्यू गिवन है, गामा एम एल की वन पॉइंट टू फाइव है ना, ये गिवन है आपको वैल्यूज़, तो ठीक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन, देखते हैं ए एन क्या है। ए एन मैंने बताया आपको B minus N D naught, वही पेज नंबर थर्टी थ्री पे फॉर्मूला आपका। तो एन डी नॉट वो चीज़ जीरो हो जाएगी, क्यों, क्योंकि ये हमारी सिंपल बोल्टिंग है, स्टैगर्ड नहीं है, इसलिए वो जीरो हो जाएगी। तो B minus N D naught into T, B मालूम है, डी, डी नॉट मालूम है, टी मालूम है हमको, है ना, सब मालूम है। अब आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, एन जो है ना ये, ये क्रिटिकल सेक्शन के नंबर ऑफ बोल्ट्स हैं। क्रिटिकल सेक्शन मतलब हमको एक इसमें इन दोनों, इन दोनों प्लेन्स में एक ऐसा प्लेन लेना है जो पहले टूटेगा। मतलब देखो फोर्स इस तरफ लग रहा हमारा, तो देखो आप देखें ना सबसे पहले ये चीज़ टूटेगी, है ना, ब्रेक कौन सी होगी, यही होगी ना, तो हमारा एक क्रिटिकल सेक्शन हुआ ये वाला चीज़। ऐसे टूटे किस तरह, देखो ये चीज़ इस तरफ रह जाएगी और ये इस तरफ निकल जाएगी, तो ये आधा इधर इस तरह चला गया था ना, तो ये वाला हमारा क्रिटिकल सेक्शन, ये पार्ट हुआ, ओनली ये पार्ट क्रिटिकल सेक्शन हुआ। मतलब तीन बोल्ट ब्रेक होंगे सबसे पहले, तो ये एक दो तीन, नंबर ऑफ बोल्ट कितने हुए इस क्रिटिकल सेक्शन में, वन टू थ्री, तो इसमें थ्री लेना आपको, ध्यान रखना आपको, बस इसका ही ध्यान रखना एन का। ये नंबर ऑफ बोल्ट्स कितना हुआ, three in critical section, one eighty width था हमारी और माइनस थ्री, तो क्रिटिकल सेक्शन में थ्री जो सबसे पहले ब्रेक होगा वो क्रिटिकल सेक्शन हुआ, multiply twenty two diameter of hole multiply twenty जो हमारी थिकनेस है प्लेट की, गिवन है सब हमको, हमने निकाले टू टू एट जीरो। अब टी डी एन में हम फॉर्मूला लिख देंगे point nine A N, A N हमारा ये आया two two eight zero multiply four hundred ten F U मालूम है और gamma M L one point two five है, तो टी डी एन हमारा six seven three point zero five kilo newton. ये फर्स्ट वैल्यू मान लो आप इसकी। तो अब आप निकालोगे प्लेट्स के लिए निकाल लिया अब आपने, अब आप निकालेंगे बोल्ट्स के लिए। तो बोल्ट्स के लिए सबसे पहले क्या निकालते हैं, शीयर के अंदर। तो शीयर में आपको पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे फॉर्मूला गिवन होगा, है ना, पेज नंबर सेवेंटी फाइव, हमारे पेज नंबर हम आई कोड का पेज नंबर सेवेंटी फाइव खोलें, उनका फॉर्मूला गिवन है।
देखो ये रहा पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे हमको गिवन है फॉर्मूला, कहाँ गया ये रहा वी डी एस बी का formula V N S B upon gamma M B, जहाँ वी एन एस बी की वैल्यू है F U B upon root N N N B N S S B, है ना। तो वही चीज़ हम यहाँ, यहाँ लिख देंगे। तो हमने लिख दी वी एन एस बी की वैल्यू, वी डी एस बी तो डिज़ाइन है बस, उसमें कुछ नहीं, पार्शियल सेफ्टी फैक्टर का डिवाइड ही करना। तो वी एन एस बी क्या हमारा F U B upon root three N N N B plus N S S B. अब इसमें एन एन और ए एन एस आप मैंने आपको पहले बताया, अगर lap joint हो, lap joint के केस में एन एन वन और एन एस जीरो होता है हमेशा, और butt joint में क्या है, ये भी वन ये भी वन, मतलब दोनों चीज़ कंसिडर होंगे। मतलब butt joint में क्या N one one N S one, lap में N N one N S zero. अब आप वी एन एस बी देख लो, फोर हंड्रेड एफ यू भी मालूम है रूट थ्री वन, मैंने बोला one into point seven eight pi by four D square, D मतलब डायमीटर जो हमारा है बोल्ट का ट्वेंटी, पॉइंट सेवन एट क्यों किया, क्योंकि ये थ्रेडेड पोर्शन का एरिया है, तो थ्रेडेड पोर्शन हमेशा कम ही होगा, तो पॉइंट सेवन एट। फिर ये एन एस आ जाओ plus one into A S B, ये तो वही pi by four D square रहेगा, शैंक का एरिया। शैंक क्या होता है हमारा, जो थ्रेडेड पार्ट, ये शैंक हो गया हमारा और ये वाला हमारा हो गया थ्रेडेड पोर्शन। तो देखो इसका एरिया तो टोटल रहेगा, उसका तो माइनस करेंगे तो पॉइंट सेवन एट लगाते हैं इसलिए। अब ये वी एन एस बी आया one twenty nine point one three kilo newton. हम वी डी एस बी डिज़ाइन क्या करें, डिज़ाइन में कुछ भी नहीं, इसको डिवाइड कर देंगे गामा एम बी को one point two five partial safety factor से डिवाइड करना और कुछ नहीं, सेफ्टी के लिए। तो one twenty nine point one three upon one two point two five करा तो कितना है one hundred three point three one. अब आपको एक चीज़ का इसमें वापस ध्यान रखना है कि ये आपने निकाला जो है ये सिर्फ वन बोल्ट के लिए, एक ही बोल्ट के लिए निकाला है। तो ये हमारे टोटल बोल्ट्स कितने गिवन है, one two three four five six, ठीक है। तो क्रिटिकल सेक्शन इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है ना, क्रिटिकल सेक्शन सी बात है आपका डिज़ाइन और ये critical section rupture strength of plate में ही आता है, बाकी में आपका रोल नहीं है, तो आपको टोटल छः ही बोल्ट लेने पड़ेंगे जितने बोल्ट आपको गिवन है। तो सिक्स मल्टीप्लाई किया आपने वी डी एस बी में, डिज़ाइन स्ट्रेंथ इन बियर में, तो six into one hundred three करा। लास्ट में ये ध्यान रखना तो ये गलत हो जाएगा आपका क्वेश्चन, तो सिक्स इंटू ये कर दिया तो ये आया V D S B six hundred nineteen point eight six four kilo newton. Second equation लिख दो इसको। अब आप देख लेंगे थर्ड पार्ट आपका, थर्ड पार्ट थर्ड आपका आता है इन बियरिंग में निकालना है, बोल्ट्स का शेयर में निकाल लिया, बेयरिंग में देख लो। तो बेयरिंग में भी आपको फॉर्मूला गिवन है, उसी, उसी पेज पे गिवन है, पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे बेयरिंग का फॉर्मूला गिवन है, two V D P B N P B upon gamma M B, वही पार्शियल सेफ्टी डिवाइड किया इसमें तो, और वी एन पी बी क्या है two point five K D T F U, जहाँ पे के बी की वैल्यू चार गिवन है, इसमें स्मॉलर है। तो बताए तो हम आपको बेयरिंग में क्या फॉर्मूला है, V D P B V N P B upon gamma M B, ठीक है। और हमको मालूम होनी चाहिए इसमें वी एन पी बी का फॉर्मूला क्या two point five K D T F U, बस इसमें डिवाइड किया उसका। तो अब के बी की वैल्यू क्या होती है, E upon three D naught, P upon three D naught minus point two five, F U one F U और वन, इन चारों का लीस्ट तो हमारी के बी की वैल्यू है ना। देखो डी हमको मालूम है ट्वेंटी है, टी भी मालूम है ट्वेंटी है, एफ यू भी मालूम है फोर हंड्रेड टेन है, हमको वैल्यू किसकी जरूरत पड़ेगी, के बी की अननोन है बस। तो के बी की निकालने के लिए हम ये चारों में से लीस्ट कौन सी है हमारी, तो हमको इसके लिए चाहिए कि एज और पीच और है ना वो चाहिए। तो वापस उस क्वेश्चन में आ जाओ, एज पीच डिस्टेंस क्या होती है, मैं आपको बताया कि बोल्ट अगर बोल्ट होल से बोल्ट होल की डिस्टेंस अगर पैरेलल नापो फोर्स के, मतलब फोर्स आपका इधर लग रहा है तो उसके अलोंग नापो तो वो आ गई आपकी पिच, मतलब ये चीज़ आपकी पिच हो गई। और अगर फोर्स के परपेंडिकुलर बोल्ट होल से बोल्ट होल नापो तो वो हो गई गेज, मतलब देखो फोर्स इधर लग रहा था परपेंडिकुलर बोल्ट से बोल्ट तो गेज हो गई, और ये एज हो गई।
एज डिस्टेंस आपकी एज से लेके, मतलब अगर जो एज डिस्टेंस एज है आपकी, जैसे मतलब परपेंडिकुलर नापी जाती है एज, तो देखो एज से लेके पहले बोल्ट होल की एज हो गई, और एंड डिस्टेंस क्या हुई, ये वाली यहाँ से लेके ये एंडिंग तक, है ना। तो आपको ये सब वैल्यूज़ गिवन है। तो आपको पिच गिवन है सिक्सटी की, गेज डिस्टेंस गिवन है सिक्सटी की, और एज डिस्टेंस गिवन है थर्टी, ये तीनों गिवन है वैसे आपको वैल्यूज़। तो आप वैसे में वैल्यू डाल देंगे तो पॉइंट फोर फाइव आएगा, ये पॉइंट सिक्स फाइव ये आएगा। पिच अपॉन देखो P sixty upon three D naught है ना, थ्री इंटू ट्वेंटी टू, ये ट्वेंटी टू हमारी वैल्यू, और माइनस पॉइंट टू फाइव करोगे तो पॉइंट सिक्स फाइव आएगा। एफ यू बी क्या है हमारा four hundred upon F U four hundred ten है तो पॉइंट नाइन सेवन आएगा, और वन तो वन। अब इन चारों में से लीस्ट कौन सी है, पॉइंट फोर फाइव लीस्ट है, तो पॉइंट फोर फाइव हमारी के बी की वैल्यू हुई, है ना। अब इसमें वैल्यू डाल देंगे हम, के एन पी बी में two point five into point four five into twenty into twenty T into T twenty twenty और four hundred ten F U one eighty four point five zero. वही चीज़ अब आपको पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड करना है सेफ्टी के लिए, डिज़ाइन तभी निकलेगी आपकी, तो डिज़ाइन के लिए आपने partial safety factor one point five से डिवाइड कर दिया, इन दोनों में वन पॉइंट फाइव से डिवाइड करना, तो देखो one forty seven point six zero kilo newton आया है ना। और आपको अब भी ध्यान रखना है कि ये सिर्फ एक बोल्ट के लिए आया, बोल्टिंग में हमेशा आप ध्यान रखो, बोल्ट्स का जब भी शेयर ऑफ बेयरिंग में निकालो आप ध्यान रखना ये एक बोल्ट के लिए निकालते हैं आप, तो आपको टोटल सिक्स है तो सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइनली डिजाइन वाले को, तो सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो टोटल आ जाएगा eight eighty five point six zero, V D P पे eight eighty five point six zero. अब आप ये आ गई। अब आपको स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट पूछा था क्वेश्चन में, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होगा बताओ। स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या होता है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट होता है आपका strength of plate critical section वाला, मतलब ये T D N, T D V D S B और वी डी पी बी का लीस्ट। तो आप देखो तीनों में लीस्ट कौन सा, ये एट एटी फाइव है, ये वाला कितना है सिक्स हंड्रेड नाइनटीन, और ये वाला आपका कितना है सिक्स सेवेंटी थ्री। तो देखो आप देख रहे हो ना, वी डी एस बी आपकी लीस्ट है, मतलब मतलब आपकी शेयर में जो वैल्यू आ रही है डिज़ाइन इन शेयर में, है ना, बोल्ट्स की शेयर में आ रही है वो कम आ रही है, सबसे लीस्ट है तीनों में। तो आपकी स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या हुई, देखो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हुई आपकी smaller of T D N, V D S B और वी डी पी बी में तीनों स्मॉलर कौन सी, ये वाली, तो six hundred nineteen point eight six four है ना, सिक्स मल्टीप्लाई करने के बाद आया था, है ना, इसीलिए। तो स्ट्रेंथ ऑफ, अब आपको स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट निकाल लिया अब आपने efficiency के लिए, अब आपको स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट की जरूरत पड़ती है और आपको पड़ती है स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट की जरूरत। तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट का आपका वही पेज नंबर थर्टी टू पे फॉर्मूला गिवन है, strength of solid plate. Strength of solid plate कुछ भी नहीं है, वही है design strength to yielding of gross section. ये सिक्स पॉइंट टू जो है फॉर्मूला गिवन है सिक्स पॉइंट टू क्लॉज में, वही आपका स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट होता है, T D G A G F I upon gamma M O. यही आपका जो है स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट होती है ना, कंफ्यूज नहीं होना, जो यील्डिंग है ऑफ ग्रॉस सेक्शन में जो फॉर्मूला वही इसका है, टी डी जी का A G F I upon gamma M O. A G क्या है आपका जो सेक्शनल एरिया, मतलब मान लो ये प्लेट है आपकी, तो इसकी विड्थ मल्टीप्लाई बाई टी, मतलब ये क्या होता है, ए जी क्या होता है सेक्शनल एरिया, मतलब साइड का क्या एरिया होगा, देखो साइड से कुछ प्लेट इस तरह दिखेगी, तो एरिया क्या होगा, ये बी मल्टीप्लाई बाई थिकनेस, ये थिकनेस हो गई, ये बी हो गई, वही बी इंटू थिकनेस आपकी सेक्शनल एरिया होगा। बी क्या है वन एटी और thickness twenty multiply two fifty F Y और gamma M O one point one, वही पेज नंबर थर्टी पे है ना, gamma M O one point one और वो gamma M B one point two five और टी डी जी आपकी eight hundred eighteen point one eight one eight one kilo newton आई, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट आई, ठीक है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, efficiency Of joint निकालने के लिए आपको ये स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट और स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट को डिवाइड करना, मतलब स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हमारा वी डी एस बी जो हमारा लीस्ट है इन तीनों में, है ना, और स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट इसको तो अलग से निकालना है टी डी जी वाले को, और इसको नीचे लिख देना T D strength of solid plate multiply by hundred क्यों किया, क्योंकि ये हमारा परसेंटेज है। तो ईटा क्या आया हमारा six hundred nineteen point eight six four point eight one eight point one eight one into hundred, तो efficiency I seventy five point seven zero percent for butt joint. अब आपने देखा कि पिछले हमने जब निकाली थी, अब उसमें कुछ lap joint में जब efficiency क्या आ रही थी हमारी, लगभग थर्टी फाइव ऐसे कुछ परसेंट आ रही थी, है ना। और हमारी देखो butt joint में आज उसी क्वेश्चन के लिए हमने किया तो हमारी efficiency आ रही सेवेंटी फाइव परसेंट। मतलब हमने एक नोट कर लिया कि efficiency इन lap joint हमेशा कम होती है efficiency butt joint से, है ना। अगर हमारे जो प्लेट्स सिमिलर हों तो efficiency of lap joint हमेशा कम होती है efficiency of butt joint से हमेशा ही कम होती है। आपको ध्यान करना है। तो efficiency किसकी हुई, butt joint की ज़्यादा हुई, मतलब हम butt joint ज़्यादा प्रेफर करेंगे, बट हम वो lap joint कम, हमको ज़्यादा हो सके कि butt joint से हम कनेक्शन करेंगे। तो ये हो गया आज का हमारा क्वेश्चन। तो अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगली वीडियो में हम एक डिज़ाइन का क्वेश्चन भी देख लेंगे। तब तक के लिए thank you.